और तो अभी ये F U E procedure कर रहे हैं हम। इसमें एक स्मॉल पंच रहता है, वो पंच का size one millimetre, point nine millimetre, point eight millimetre के डिफरेंट साइज के पंच होते हैं। तो वहाँ से उससे वो हेयर फॉलिकुलर यूनिट को अराउंड पंच किया जाता है और फिर वो ग्राफ्ट को निकाला जाता है बाहर। तो F U E method में हर एक ग्राफ्ट को अलग इंडिविजुअल निकाला जाता है और उसको फिर प्लांट करते हैं। और एक मेथड अवेलेबल है, रोबोटिक हेयर ट्रांसप्लांट बोलते हैं। दुनिया में एक ही रोबोटिक सिस्टम अवेलेबल है, उसको आर्टास बोलते हैं। ग्राफ्ट एक्सट्रैक्शन के लिए यूज की जाती है, बाकी प्रोसेस तो डॉक्टर को खुद करना पड़ता रहता है। प्रीमेड स्लिट्स में ये डिजाइनिंग प्रोसेस है, मीन्स इसमें हर एक ग्राफ का एंगल, डायरेक्शन, कहाँ पर कितने ग्राफ डालने हैं, कैसे ग्राफ डालने हैं, सिंगल हेयर किधर जाना चाहिए, मल्टी हेयर किधर जा, जाना चाहिए, ये सब डिसाइड किया जाता है। मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग है, हमारे पास वेरी लिमिटेड डोनर है, तो मिनिमम ग्राफ्ट में मैक्सिमम रिजल्ट देना बहुत इंपॉर्टेंट रहता है। अननेसेसरी ग्राफ, ज़्यादा ग्राफ नहीं यूज करना होता है। हेयर ट्रांसप्लांट किसी एक प्रोसीजर के लिए डिज़ाइन नहीं किया जाता। हेयर ट्रांसप्लांट आपके लाइफ टाइम के लिए डिज़ाइन होना चाहिए, क्योंकि इन फ्यूचर आप और हेयर खोल सकते हैं, क्योंकि बाल्डिंग एक कंटिन्यूस प्रोसेस है और मेंटेनेंस नहीं हुआ या इवन आफ्टर मेंटेनेंस कुछ एरिया में बाल्डिंग हो गया तो उसके लिए हमारे पास डोनर अवेलेबल होना चाहिए। तो डोनर मैनेजमेंट भी बहुत इम्पोर्टेंट है। ओवर हार्वेस्टिंग नहीं होना चाहिए, उसमें डोनर डैमेज नहीं होना चाहिए। पेशेंट के लाइफ टाइम में हम छः हज़ार के आसपास ग्राफ्ट ऑक्सीपिटल डोनर एरिया से निकाल सकते हैं, लेकिन ये जो बाल्डिंग प्रोन एरिया रहता है उसमें naturally seventy to eighty thousand follicles होते हैं। हम कुछ ग्राफ्ट बियर्ड में से ले सकते हैं, as a alternative donor area. तो उसके कारण मिनिमम ग्राफ्ट में मैक्सिमम रिजल्ट देना बहुत ज़रूरी होता है। और दूसरी चीज़, एग्जिस्टिंग हेयर को मेंटेन करते रहना बहुत ज़रूरी है। तो ये डिज़ाइनिंग प्रोसेस में या फिर पूरे सर्जरी में, ये बहुत माइन्यूट सर्जरी है, मीन्स बियर्ड के लिए पॉइंट एट मिलीमीटर का पंच यूज होता है। वो पंच के सेंटर में फॉलिकुलर यूनिट को लेके उसके अराउंड ड्रिल किया जाता है। तो अगर आपका डायरेक्शन और एंगल बराबर नहीं है, क्योंकि वो ब्लाइंड प्रोसेस है, मीन्स आपको ऊपर सिर्फ शाफ्ट दिख रहा है, नीचे का रूट नहीं दिखता है, तो नीचे ऊपर का शाफ्ट जो एंगल डायरेक्शन में है उसी एंगल डायरेक्शन में पंच करना होता है। अगर आपका एंगल डायरेक्शन पंच के टाइम गलत होता है, मीन्स फ्रैक्शन ऑफ मिलीमीटर से डिफरेंट होता है, तो भी वो नीचे के रूट को डैमेज कर सकता है। तो ये ना हो, इसके लिए मैग्निफिकेशन बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अभी आ, हम लोग ये कार्ल ज़ाइस लूप्स यूज करते हैं, हमें फाइव एक्स मैग्निफिकेशन देता है। उसके कारण हम आ, दो एग्जिस्टिंग हेयर के बीच में भी एक ग्राफ्ट विदाउट डैमेज लगा सकते हैं। तो बेसिकली हेयर ट्रांसप्लांट जब चालू होता है, मीन्स ये जो पूरी प्रोसेस होती है कि पेशेंट का पहले कंसल्टेशन होता है, उस उसका बाल्ड एरिया है और डोनर एरिया है, उन, उन दोनों को एग्जामिन कर रहे हैं। फिर आ, कितना ग्राफ्ट लगाना है, कितना एरिया कवर करना है, वो डिसाइड होता है। पेशेंट को हम एक्सप्लेन करते हैं कि then जब पेशेंट हेयर ट्रांसप्लांट के लिए तैयार होता है तब उसके सारे इन्वेस्टिगेशंस किए जाते हैं, उनके ब्लड के इन्वेस्टिगेशन किए जाता है, then E सी जी निकाला जाता है, चेस्ट एक्सरे भी कभी कभी रिक्वायर्ड किया जाता है, और उसका फिजिशियन फिटनेस सर्टिफिकेट लिया जाता है। मीन्स उसको फिजिशियन को रिफर करके फिजिशियन उसका कंप्लीट एग्जामिनेशन करके मीन्स एक सर्टिफिकेट देते हैं कि ये पेशेंट हेयर ट्रांसप्लांट सर्जरी के लिए फिट है। फिर जब पेशेंट हेयर ट्रांसप्लांट के दिन क्लिनिक में आता है तो सबसे पहले उसके फोटोज लिए जाते हैं, bald area, donor area, different angles में फोटो लिए जाते हैं।
वो फोटो लेने के बाद उनकी कंसेंट लेते हैं। ये कंसेंट मेडिकली इम्पोर्टेंट होती है। पेशेंट को एक्सप्लेन किया जाता है ये प्रोसीजर कैसी है, क्या है उस कंसेंट फॉर्म में, और फिर पेशेंट को की साइन लेते हैं कंसेंट फॉर्म पर। उसके बाद उसका हेयरलाइन डिज़ाइन होता है। हेयरलाइन वो नेचुरल दिखना बहुत ज़रूरी है। इसके लिए सर्जन का इमेजिनेशन भी इम्पोर्टेंट रहता है। ये हेयरलाइन डिज़ाइन या पूरा हेयर ट्रांसप्लांट ये सिर्फ साइंस नहीं है, इसमें आर्ट भी इन्वॉल्व है। वो सर्जन को इमेजिन करना होता है कि हेयर ट्रांसप्लांट के बाद कैसा रिजल्ट आएगा, क्या आएगा, और उसके हिसाब से वो टोटल प्लान किया जाता है। हेयरलाइन डिज़ाइन में पेशेंट के फेस के स्ट्रक्चर, उसका एज, ये सब चीज़ें इम्पोर्टेंट होती है। मेल हेयर ट्रांसप्लांट में फ्रंटो टेम्पोरल एंगल होना बहुत ज़रूरी होता है। Female means male hairline M shape होती है और फीमेल की हेयरलाइन इन्वर्टेड you की शेप में होती है। तो हेयरलाइन डिजाइनिंग बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। उसके बाद पेशेंट के हेड को ट्रिम किया जाता है, डोनर एरिया और रेसिपिएंट एरिया दोनों में। इसमें फिर ट्रिम करने के बाद हेड वॉश करके उसको स्टराइल बनाया जाता है, मीन्स एंटीसेप्टिक सॉल्यूशन से सर को क्लीन किया जाता है। बीटाडीन स्क्रब यूजुअली यूज होता है उसमें। और फिर पेशेंट की डोनर डेंसिटी ली जाती है, मीन्स जो donor area, defined donor area है, वहाँ से एक छः से सात एरिया में डर्मास्कोप से पिक्चर्स लिए जाते हैं और उससे डोनर डेंसिटी कैलकुलेट होती है। तो उसमें हमें अप्रोक्सीमेट आइडिया आता है कि कितना ग्राफ्ट हमको मिलेगा और पे, पेशेंट का डोनर एरिया भी मैप होता है उसमें। ये उसके बाद पेशेंट को अंदर ओ टी में लिया जाता है, उसको मॉनिटर जो pulse ox, blood pressure record करता है वो मॉनिटर लगाते हैं। उसका जो रेसिपिएंट एरिया है पूरा और डोनर एरिया है सबको बीटाडीन एंटीसेप्टिक सॉल्यूशन लगाते हैं। वो लगाने के बाद फिर एनेस्थीसिया का प्रोसेस चालू होता है। एनेस्थीसिया दो तरह के होते हैं, नर्व ब्लॉक एनेस्थीसिया और रिंग ब्लॉक एनेस्थीसिया। तो नर्व ब्लॉक एनेस्थीसिया में जो सप्लाइंग नर्व्स है उनको ब्लॉक किया जाता है। उसका एनेस्थीसिया का जो इंजेक्शन है वो वो नर्व के बाजू में इंजेक्ट किया जाता है। इसमें आगे दो नर्व्स रहती हैं यहाँ पर, तो वहाँ पे एक सुप्रा ऑर्बिटल नर्व रहती है, फिर सुप्रा ट्रॉक्लियर नर्व रहती है, फिर यहाँ दोनों का, कानों के ऊपर ऑरिकुलो टेम्पोरल नर्व रहती है। Then पीछे की ओर मीन्स ये एरिया में आ, उसको ग्रेटर ऑक्सीपिटल और लेसर ऑक्सीपिटल नर्व रहती है। दूसरा एनेस्थीसिया का तरीका है कि ये पूरे एरिया में राउंड एनेस्थीसिया के इंजेक्शन स्किन के बिलो दिए जाते हैं, उससे भी एनेस्थीसिया आता है, लेकिन उसमें फिर पेशेंट को बहुत ज़्यादा नीडल प्रिक्स होते हैं। Ring anaesthesia mostly graft extraction में यूज किया जाता है क्योंकि वहाँ पर ऐसा स्पेसिफिक नर्व्स ज़्यादा नहीं रहता है। तो एनेस्थीसिया देने के बाद ये प्रीमेड स्लिट्स बनाते हैं हम। प्रीमेड स्लिट्स होने के बाद वहाँ पर क्लीन शेव किया जाता है ताकि वो स्लिट्स एग्जिस्टिंग बालों के पीछे छिप ना जाए और प्रॉपरली दिखे। इसके लिए उस पर मिथिलीन ब्लू से पेंट किया जाता है। Then graft extraction चालू होता है। पहले ऑक्सीपिटल एरिया में से ग्राफ्ट निकालते हैं, उसमें यूजुअली पॉइंट नाइन या वन मिलीमीटर का पंच यूज होता है। U S made punches use करते हैं। ये शार्प सीडेट सीरेटेड पंच होते हैं और ये पंच प्रिसाइज पंचेस होते हैं। उससे जो कट होता है मीन्स हेयर फॉलिकल के अराउंड जो कट होना है वो इतना प्रिसाइज और शार्प होता है कि मिनिमल इंजुरी डोनर एरिया में होती है। अगर ज़्यादा इंजुरी होती है तो ज़्यादा स्कारिंग होगा, लेकिन इन पंच से मिनिमल इंजुरी होती है। Then ये एक्सट्रैक्शन के बाद प्लांटेशन आता है। प्लांटेशन मीन्स निकाले हुए ग्राफ्ट अपने जो प्रीमेड स्लिट्स में बनाए हैं उनमें डाल दिए जाए। इसके लिए आ, हम सावा इम्प्लांटर्स यूज करते हैं। वो सावा इम्प्लांटर्स से वो पंच आ, ये स्लिट में ग्राफ्ट को इंसर्ट किया जाता है। इसको प्लांटेशन प्रोसेस बोलते हैं। तो यूजुअली ये सेशंस में होता है क्योंकि ग्राफ्ट को जल्दी से जल्दी बॉडी में वापस डालना बहुत इम्पोर्टेंट होता है।